आपको इसके पहले के वीडियो में कैसे किसी Family description को किया जाएगा, Family description करने से संबंधित जितने भी प्रकार के वर्ड्स होते हैं उन सभी वर्डों के बारे में जानकारी प्रदान कराई गई थी, जिसमें से कुछ छूट गए थे। कहने का तात्पर्य ये है कि आधा ही हो पाया था। आज जो बचे हैं उनके बारे में भी देख लेते हैं। हैबिट, रूट, स्टेम, लीफ, इतना तो इसके पहले वाले वीडियो में हो गया था। आज इन्फ्लोरेसेंस से शुरुआत करेंगे और जानेंगे कि कैसे इसके आगे क्लासिफिकेशन करते हैं किसी भी फैमिली में पाए जाने वाले पौधे का। तो यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं इन्फ्लोरेसेंस। इन्फ्लोरेसेंस दो प्रकार का होता है, या तो रेसिमोस इन्फ्लोरेसेंस या साइमोस इन्फ्लोरेसेंस। अब रेसिमोस इन्फ्लोरेसेंस क्या है? इन्फ्लोरेसेंस की हिंदी होती है पुष्पक्रम। इस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस में जो पेडंकिल होता है, पेडंकिल का मतलब पुष्पावली वृंत, जिस पर पुष्प लगे हुए होते हैं। इस पुष्पावली वृंत की लंबाई अनिश्चित काल तक बढ़ती जाती है और जिसके कारण से इस पे जो पुष्प लगते हैं वो बाहर की ओर के जो पुष्प होते हैं वो बड़े होते हैं और पुराने होते हैं, तथा ऊपर की ओर के पुष्प वो अंदर की ओर होते हैं और छोटे होते हैं, नए होते हैं। कुल मिलाकर के अगर ये कहें तो जो पुष्पावल वृंत है, पेडंकिल है, इस पर पुष्प एक्रोपीटल सक्सेशन में अग्राभिसारी क्रम में लगे रहते हैं। अब चलिए साइमोस के बारे में देख लेते हैं कि साइमोस में किस प्रकार से पुष्प का क्रम होता है, कैसे लगे होते हैं। तो इस साइमोस में पुष्प क्रम में मुख्य अक्ष की वृद्धि एक अग्रस्थ कलिका के लग जाने से रुक जाती है। कहने का मतलब इसके टर्मिनल एंडिंग पर एक पुष्प खिल जाता है, जिसके कारण से पुष्पावल वृंद की लंबाई रुक जाती है और इससे पार्श्व शाखाएँ निकलती हैं। इन पार्श्व शाखाओं के अग्रिम भाग पर टर्मिनल, टर्मिनल एंड पर भी पुष्प लगते हैं, जिसके कारण से उनकी वृद्धि रुक जाती है। इस प्रकार से अगर देखें तो इसमें ऊपर तथा अंदर के पुष्प बड़े होंगे और पुराने होंगे और नीचे तथा बाहर के पुष्प छोटे और नए होते हैं। कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि साइमोस इन्फ्लोरेसेंस में, इसको हिंदी में ससीमाक्षी पुष्पक्रम कहते हैं, इस प्रकार के पुष्पक्रम में जो पुष्प का क्रम होता है वो अपकेंद्रीय क्रम होता है, मीन्स बेसीपीटल, या इसको कह सकते हैं सेंट्रीफ्यूगल सक्सेशन। अपकेंद्रीय क्रम में पुष्प लगे होते हैं इस प्रकार के पुष्पक्रम में।
चलिए आगे चलते हैं। अब फ्लावर के बारे में देखते हैं कि पुष्प के अंतर्गत क्या लिखना होगा। हाँ तो एक चीज़ आपको और बता दें कि इन्फ्लोरेसेंस में या तो इन्फ्लोरेसेंस रेसिमोस होगा या साइमोस होगा, इन दोनों में से सिर्फ एक ही को सिलेक्ट करना है किसी भी Family description में किसी भी पौधे के बारे में वर्णन करते समय। तो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट है आपका फ्लावर, और फ्लावर के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि फ्लावर में क्या-क्या लिखना है, कैसे-कैसे हमें डिस्क्राइब करना है। सबसे पहले तो फ्लावर में देखेंगे कि फ्लावर पेडिसिलेट है कि सेसाइल है। पेडिसिल का मतलब क्या होता है? पेडिसिल, पेडिसिल का मतलब होता है पुष्प वृंत, मतलब पुष्प में वृंत पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है, इसको देखना है। अगर पुष्प में पुष्प वृंत पाया जा रहा है तो उसे पेडिसिलेट कहेंगे, और यदि पुष्प में पुष्पवृंत अनुपस्थित है, नहीं पाया जाता है, तो उसे सेसाइल के नाम से जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, ये देखेंगे कि पुष्प जो है इस किसी पौधे का वो कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट है। कंप्लीट कहने का मतलब, कंप्लीट कहने का मतलब पुष्प में कैलिक्स, करोला, एंड्रोसियम और गाइनोसियम यदि उपस्थित है तो उस पुष्प को कंप्लीट कहेंगे, कंप्लीट फ्लावर। और अगर इनमें से कोई एक भी चक्र या कोई एक भी दल या अंग अनुपस्थित है तो उसे इनकम्प्लीट फ्लावर कह-, कहते हैं। तो इस प्रकार से इन दोनों में से फ्लावर कोई एक न एक ज़रूर होगा, फ्लावर का कोई एक लक्षण तो ज़रूर ही होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, चलिए नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होगा। अगला है आपका, या तो फ्लावर यूनिसेक्सुअल होगा या बाइसेक्सुअल होगा, इन दोनों में से कोई ना कोई एक होगा ही, एक लिंगी अथवा द्विलिंगी। एक लिंगी जो होते हैं उसमें नर पुष्प और मादा पुष्प अलग होते हैं, और द्विलिंगी जो होते हैं उसमें नर एवं मादा जनन अंग एक ही पुष्प पर पाए जाते हैं। तो इन दोनों में से फ्लावर कोई ना कोई एक तो ज़रूर होगा। नेक्स्ट है आपका एक्टिनोमार्फिक, एक्टिनोमार्फिक और जाइगोमार्फिक और एसिमेट्रिकल। ये तीनों ही शब्द जो हैं ये इसके सिमेट्री को बताने का काम कर रहे हैं। एक्टिनो, एक्टिनोमार्फिक का मतलब होता है कि जब पुष्प को केंद्र से होकर के किसी भी वर्टिकल प्लेन में काटा जाए तो ये दो बराबर सम भागों में विभक्त हो जाता है। अगर इस प्रकार की सममिति है इसकी तो इसे एक्टिनो, एक्टिनोमार्फिक कहते हैं।
और अगर हम बात करें जाइगोमार्फिक की, तो जाइगोमार्फिक में क्या होता है कि इसमें पुष्प को केवल एक ही वर्टिकल प्लेन में काटने पर ये दो बराबर भागों में बढ़ सकता है, अन्य स्थानों से ये दो बराबर भागों में नहीं बांटा जा सकता। तो इस प्रकार से एक ही स्थान से दो बराबर भागों में बढ़ सकता है, इसलिए इसको जाइगोमार्फिक के नाम से जानते हैं या मोनोसिमेट्रिकल भी कह सकते हैं। और एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल का मतलब होता है कि इसको कहीं से भी, किसी भी उदग्र तल से या किसी भी वर्टिकल प्लेन से काटेंगे तो ये दो बराबर भागों में नहीं बढ़ता है। तो इस प्रकार की सिमेट्री को एसिमेट्रिकल या इरेगुलर कहते हैं। तो इस प्रकार से या तो पुष्प एक्टिनोमार्फिक होगा या जाइगोमार्फिक होगा या एसिमेट्रिकल होगा, इन तीनों में से एक हो सकता है। नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं कि थैलमस पर जो फ्लोरल लीव्स हैं, पुष्पपत्र हैं, उनका इंसर्शन या निवेशन कैसा है, कैसे वो किस क्रम में लगे हैं और अगर लगे हैं तो उनके क्रम को, उस व्यवस्था को किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपिगाइनस, ये तीन नाम लिखे हैं। तो ये थैलमस पर फ्लोरल लीव्स के इंसर्शन के क्रम को प्रदर्शित करने का कार्य करते हैं, इन नामों से उनको जाना जाता है। अब बात यह आ जाती है कि हाइपोगाइनस क्या है, पेरीगाइनस क्या है और एपिगाइनस क्या है, तो इनके बारे में देख लेते हैं। कब हम कहेंगे कि फ्लावर हमारा हाइपोगाइनस है, कब हम कहेंगे पेरीगाइनस है और कब हम कहेंगे कि एपिगाइनस है। तो सबसे पहले हाइपोगाइनस देख लेते हैं। जब किसी पुष्प के अन्य अंग, अन्य अंग में जायांग को छोड़ करके सभी अंग, मीन्स गाइनोसियम को छोड़ करके सभी अंग, अगर ये सभी अंग गाइनोसियम के नीचे से निकलते हैं तो उस प्रकार के फ्लावर को हाइपोगाइनस फ्लावर कहा जाएगा। और अब पेरीगाइनस के बारे में देखते हैं कि पेरीगाइनस किस प्र-, किस प्रकार के फ्लावर को कहेंगे। इसमें यदि पुष्प के सभी अंग मीन्स कैलिक्स, करोला एंड रूसियम, ये सभी जायांग के बराबर से निकल रहे हैं, गाइनोसियम के बराबर से निकल रहे हैं। इसमें यदि पुष्प के सभी अंग गाइनोसियम के बराबर से निकल रहे हैं तो इसे पेरीगाइनस कहते हैं। और यदि पुष्प के सभी अंग गाइनोसियम के ऊपर से निकलते हैं तो उसे एपिगाइनस कहा जाता है। तो ये हुआ पेरीगाइनस, एपिगाइनस और हाइपोगाइनस के बारे में। नेक्स्ट है आपका ब्रैक्टिएट। हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपिगाइनस में से पुष्प एक ही प्रकार का होगा, इनमें से कोई एक ही होगा। अब दूसरा अगला देख लेते हैं, या तो पुष्प ब्रैक्टिएट होगा या तो ई ब्रैक्टिएट होगा, मीन्स या तो सहपत्री होगा, ब्रैक्टिएट माने सहपत्री, ई ब्रैक्टिएट मतलब असहपत्री। अब सहपत्र क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। सहपत्र एक छोटी पत्ती जैसी रचना है जिसके अक्ष में पुष्प विकसित होता है। तो एक छोटी सी पत्ती जैसी संरचना है जिसे सहपत्र के नाम से जाना जाता है। यदि सहपत्र पाया जाता है तो सहपत्री, यदि सहपत्र अनुपस्थित होता है तो असहपत्री के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है आपका कैलिक्स। अब कैलिक्स के बारे में देखते हैं। कैलिक्स सेपल्स का एक ग्रुप है और सेपल इसमें एक यूनिट के रूप में होता है, मतलब इसके एक दल को सेपल के नाम से जानते हैं। और ये सबसे बाहर की ओर उपस्थित होता है एक चक्र के रूप में, क्योंकि इसमें कई सेपल्स पाए जाते हैं। तो और सबसे पहले इनके कलर को देख लेते हैं। अगर ये हरे रंग के होते हैं तो इनको सेपेलाइट कहा जाता है, और ये अगर हरे रंग के अलावा किसी दूसरे रंग में होते हैं तब इनको पेटेलाइट कहा जाता है। वैसे तो सामान्यतः ये हरे रंग के ही होते हैं, लेकिन किसी किसी में ये दूसरे रंग के भी हो जाते हैं। जैसे सरसों में, सरसों में पीले कलर के होते हैं, तो इस प्रकार से अगर उसमें पीले कलर के हैं तो उसको पेटेलाइट कहा जाएगा। तो यहाँ पर कैलिक्स में जो सेपल है वो या तो सेपलाइट होगा या तो पेटेलाइट होगा। नेक्स्ट देखते हैं, या तो गैमोसेपलस होगा या तो पॉलीसेपलस होगा। गैमोसेपलस का मतलब सभी सेपल्स आपस में जुड़े हों, यदि जुड़े हैं तो उनको गैमोसेपलस, और अगर सभी सेपल्स फ्री हैं, एक दूसरे से जुड़े नहीं हैं, तो उनको पॉलीसेपलस कहा जाएगा। आगे देख लेते हैं, तो या तो गैमोसेपलस होगा या तो पॉलीसेपलस। नेक्स्ट है आपका कैटुकस, डेसिडुअस और परसिस्टेंट, इन तीनों में से एक होगा कोई। कैटुकस का मतलब होता है शीघ्रपाती। शीघ्रपाती का मतलब तो आप जानते हैं कि पत्तियां शीघ्र गिर जाती हैं। पर्णपाती, डेसिडुअस, पर्णपाती का मतलब होता है ये अपने निश्चित समय में गिरती हैं, इनके गिरने का एक समय होता है। और परसिस्टेंट, परसिस्टेंट का मतलब होता है चिरलग्न, ये हमेशा लगी रहती हैं, ये पत्तियां गिरती नहीं हैं। तो इन तीनों में से कोई एक हो सकता है। नेक्स्ट है आपका, अब यहाँ पर विन्यास देखेंगे कि कैसे ये विन्यसित हैं, ये कैसे व्यवस्थित हैं, ये पत्तियाँ किस क्रम में उपस्थित हैं। तो अगर विन्यास को देखेंगे तो विन्यास या तो इनका विन्यास की इंग्लिश है एस्टिवेशन। अगर एस्टिवेशन को देखेंगे तो या तो वाल्वेट एस्टिवेशन हो सकता है, या तो ट्विस्टेड, या तो इम्ब्रिकेट, या तो क्विनक्विंशियल, इस प्रकार के इनके एस्टिवेशन हो सकते हैं। और सबसे अभी इन इनकी परिभाषाएं देख लेते हैं, इनके बारे में जान लेते हैं कि कब हम कहेंगे वाल्वेट, कब हम कहेंगे ट्विस्टेड, कब हम कहेंगे इम्ब्रिकेट, कब हम कहेंगे क्विनक्विंशियल। यहाँ पर सबसे पहले वाल्वेट की कंडीशन को देखते हैं कि वाल्वेट कंडीशन कब आती है।
यहाँ पर वाल्वेट कंडीशन, जब बाह्य दल एक दूसरे को इनके किनारे केवल परस्पर छूते भर हैं, ढकते नहीं हैं, तो इस प्रकार के व्यवस्था को, अरेंजमेंट को वाल्वेट एस्टिवेशन के नाम से जाना जाएगा। और अब ट्विस्टेड के बारे में देखते हैं। ट्विस्टेड में क्या होता है, इसमें बाह्य दल का एक भाग संलग्न दल के कुछ भाग को ढक लेता है। संलग्न दल माने बगल वाले दल के कुछ भाग को ढक लेता है, और इसी दल का दूसरा भाग, एक भाग तो ढकने का काम कर रहा है और इस दल का दूसरा भाग जो होगा वो अपने पिछले दल से स्वयं ढका होता है। तो इस प्रकार का यदि क्रम होगा तो इस प्रकार के क्रम को ट्विस्टेड कहते हैं। ये ट्विस्टेड एस्टिवेशन है। इम्ब्रिकेट में क्या होता है, आप इम्ब्रिकेट में देखते हैं। हमारा इम्ब्रिकेट यहाँ है। इम्ब्रिकेट में बाह्य दलपुंज के दोनों किनारे पड़ोसी दो बाह्य दलों के किनारों से ढके रहते हैं और एक के दोनों किनारे संलग्न दलों को ढके रखते हैं। शेष दलों में एक किनारा पास के दल के तट के एक किनारा पास के दल के तट से ढका रहता है और दूसरा पास के दल के किनारे को ढके रखता है। तो इस प्रकार से ये इम्ब्रिकेट की व्यवस्था है। और क्विनक्विंशियल में क्या होता है, इसमें जो बाह्य दल होता है, बाह्य दलपुंज के दो दलों के किनारे पड़ोसी दलों के किनारे को ढके रखते हैं और दो दलों के दोनों किनारे पास के दल के तट से ढके रहते हैं तथा शेष जो एक दल बचता है उस एक दल का किनारा पास के दल के तट से ढका रहता है तथा दूसरा पास के दल के किनारे को ढके रखता है। एस्टिवेशन के बारे में हो गया। अब एस्टिवेशन के बाद देखते हैं, आ, इसमें कुछ और भी चीज़ें हैं, इनके बारे में देख लेते हैं। इसमें सबसे पहले है या तो फ्री होंगे, या तो ट्यूबुलर होंगे, या तो बेल शेप्ड होंगे, या तो अस्सियोलेट होंगे या बाइलेबिएट होंगे। इनका मतलब क्या होता है, कहने का मतलब अगर सभी बाह्य दल आपस में जुड़े नहीं हैं, सभी सेपल्स आपस में जुड़े नहीं हैं, तब तो ये फ्री होंगे, और अगर जुड़े हैं तो जुड़े हैं तो जुड़ने के क्रम में या तो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएंगे, ट्यूबुलर होंगे, ये आपको धतूरे में मिल जाएगा, या तो बेल शेप्ड मतलब घंटी की आकृति के होंगे, ये आपको गुड़हल में मिल जाएगा, और या तो अर्सियोलेट होंगे। अर्सियोलेट की हिंदी होती है कलसाकार या दलपुटी। एक पौधा आता है खुरासनी अजवाइन, ये आपको इस प्रकार की संरचना इसमें, इस पौधे में देखने को मिल जाएगी। और अगला है बाइलेबिएट। बाइलेबिएट का मतलब द्विओष्ठी, ओष्ठ के जैसी संरचना का निर्माण करते हैं, तो यह आपको ल्यूकस के पौधे में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं करोला की तरफ और देखते हैं कि करोला में क्या होता है। करोला में सबसे बड़ी खासियत या तो ये सेपलाइड होंगे या तो ये पेटेलाइड होंगे। सेपेलाइड कहने का मतलब अगर ये हरे रंग के हैं तो सेपेलाइड, वैसे सेपेलाइड कंडीशन बहुत कम देखने को मिलती है। ये पत्तियाँ इसकी रंगीन होती हैं इसलिए इसको पेटालाइट कहते हैं, हरे रंग को छोड़ करके। अगर हरे रंग को छोड़ करके अन्य कलर में है तो उसको पेटालाइट कहेंगे और अगर हरे रंग की हैं तो उसको सेपेलाइट के नाम से जाना जाता है। और इसके बारे में आगे देखते हैं, या तो ये पॉलीपेटलस होंगे, यहाँ पर थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, इसको देख लेंगे। यहाँ पर ये पॉलीपेटलस होंगे या तो गैमोपेटलस होंगे। पॉलीपेटलस का मतलब क्या होता है, या तो सभी फ्री होंगे। करोला के एक यूनिट को पेटल के नाम से जाना जाता है, या तो इसको पेटल फ्री होंगे, अगर फ्री हैं तो पॉलीपेटलस, अगर इसके पेटल्स आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं तो उसको गैमोपेटलस के नाम से जाना जाता है। और अभी इसके पहले जो एस्टिवेशन के बारे में बताए थे, वाल्वेट, ट्विस्टेड, इम्ब्रिकेट और क्विंक्विंशियल और वेक्सिलम, ये इसमें भी कंडीशन होती है, तो यहाँ पर इसको भी देख लेंगे। वेक्सिलम में क्या होता है, कैलिक्स में तो वेक्सिलम नहीं होता है, लेकिन इसमें करोला में वेक्सिलम होता है। वेक्सिलम में दोनों जो वेक्सिलम, इसमें जो पश्च वेक्सिलम होता है ये दोनों पक्षकों को ढके रखता है और पक्ष स्वयं नौतल पर आधा आच्छादित रहता है। नौतल को इंग्लिश में कील कहते हैं। अगला है एंड्रोसियम। एंड्रोसियम के बारे में देखते हैं कि एंड्रोसियम की क्या खासियत है। कैलिक्स हो गया, करोला हो गया, अब आपका एंड्रोसियम बचा हुआ है, तो यहाँ पर एंड्रोसियम के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले है आपका या तो एडनेट होगा, या तो बेसी फिक्स्ड होगा, या तो डार्सी फिक्स्ड होगा, या तो वर्सेटाइल होगा। अब ये क्या है एडनेट, क्या है बेसी फिक्स्ड, क्या है डार्सी फिक्स्ड और क्या है एडनेट वर्सेटाइल और क्या है वर्सेटाइल, इसके बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले जानेंगे एडनेट के बारे में। एडनेट को जानने से पहले एक चीज़ और जान लेते हैं कि एंड्रोसियम जो होता है वो स्टेमेंस का समूह होता है, स्टेमेंस का ग्रुप होता है। कई स्टेमेंस के समूह को एंड्रोसियम के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर स्टेमेन में दो भाग पाए जाते हैं, या तो स्टेमन में दो भाग पाए जाते हैं, एक एंथर और दूसरा फिलामेंट। इन्हीं जब जब फिलामेंट एंथर से जुड़ता है तो ये विभिन्न जगहों पर जुड़ता है। इन्हीं जुड़ने के कारण से यहाँ पर या तो एडनेट हो सकता है, या तो बेसिफिक्स्ड हो सकता है, या तो डॉर्सीफिक्स्ड हो फिक्स्ड हो सकता है, कई प्रकार के हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि फिलामेंट किस प्रकार से एंथर से जुड़ता है और किस प्रकार से एडनेट होगा, किस प्रकार से बेसिफिक्स्ड होगा और भी कितने प्रकार हैं। तो यहाँ पर एडनेट में जो फिलामेंट होता है ये एंथर के पश्च भाग की ओर आधार से शिखर तक जुड़ा रहता है और अगर ये आधार से शिखर तक जुड़ा होगा फिलामेंट तो इस प्रकार के जुड़ने की प्रक्रिया को एडनेट कहेंगे। अब बेसिफिक्स्ड में देखते हैं कि बेसिफिक्स्ड में क्या होता है। इसमें जो फिलामेंट होता है वो परागकोश के बेसल भाग पर जुड़ा होता है, आधारी भाग पर जुड़ा होता है, जिसके कारण से इसको बेसिफिक्स्ड कहते हैं। अब डॉर्सीफिक्स्ड, डॉर्सीफिक्स्ड है तो इसमें डॉर्सल साइड पर जुड़ा होगा, पृष्ठ भाग पर जुड़ा होगा। और वर्सेटाइल का मतलब क्या होता है? वर्सेटाइल का मतलब होता है कि इसमें जो फिलामेंट होता है वो एंथर के पृष्ठल, पृष्ठ तल पर मीन्स डॉर्सल साइड पर बीचों बीच में एक किसी निश्चित बिंदु पर जुड़ा होता है और इसमें जो एंथर होता है वो फ्री होकर के हिल डुल सकता है। तो इस प्रकार की कंडीशन को वर्सेटाइल कहते हैं। अगला है आपका मोनाडेल्फस, डाइडेल्फस और पॉलीडेल्फस, सिनेंजे, सिंजिनेसियस और सिनेंड्रस। तो यहाँ पर देखते हैं इन, इनमें से कोई एक हो सकता है। मोनाडेल्फस क्या होता है कि जब ये एक ही ग्रुप में होते हैं सारे स्टेमेंस, सारे फिलामेंट जब एक ही ग्रुप में होते हैं तो इन्हें मोनाडेल्फस के नाम से जानते हैं। ये कंडीशन आपको गुड़हल में देखने को मिल जाएगी, हिबिस्कस के प्लांट में। और फिर डाइडेल्फस में क्या होता है, डाइडेल्फस में जब ये सारे जो फिलामेंट हैं वो दो ग्रुप में हो तो उसको डाइडेल्फस, और जब सारे फिलामेंट, अच्छा डाइडेल्फस की कंडीशन आपको पी प्लांट में, मटर के पौधे में देखने को मिल जाएगी। पॉलीडेल्फस का क्या मतलब होता है, पॉलीडेल्फस में सभी फिलामेंट बहुत सारे बंडल बनाते हैं, बहुत सारे ग्रुप बनाते हैं। तो अगर कई ग्रुप इसमें पाए जा रहे हैं, दो से अधिक ग्रुप पाए जा रहे हैं फिलामेंट्स के, तो इसको पॉलीडेल्फस के नाम से जानते हैं। ये आपको सेमल के पौधे में देखने को मिलेगा। और सिनजेनेसियस, सिनजेनेसियस का मतलब क्या होगा, सिनजेनेसियस के बारे में देखते हैं। इसमें केवल एंथर ही आपस में जुड़ते हैं, जो फिलामेंट होते हैं स्वतंत्र रहते हैं। ये आपको कंडीशन गेंदे में देखने को मिल जाएगी, गेंदा। और अगला है सिनेंड्रस। सिनेंड्रस की कंडीशन में क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। सिनेंड्रस की कंडीशन में जो स्टेमेन होता है वो पूरी लंबाई में जुड़ा होता है एक दूसरे से, मतलब इसमें फिलामेंट भी आपस में जुड़े होते हैं और एंथर भी आपस में जुड़े होते हैं। जो कुकुरबिटेसी की प्लांट हैं, इसमें आपको ये सिनेंड्रस की कंडीशन देखने को मिल जाएगी। जो पुंकेसर होते हैं वो या तो दल से जुड़े हो सकते हैं, या तो परदल से जुड़े हो सकते हैं, या तो अंडप से जुड़े हो सकते हैं। तो इनके जुड़ने के आधार पर इनको अलग-अलग नाम दिए जाते हैं। या तो उनको एपीपेटलस कहा जाता है, या तो एपीफिलस कहा जाता है, या तो गाइनेंड्रस कहा जाता है। तो ज़रा देख लेते हैं एपीपेटलस कब होगा। जब पुंकेसर दल के साथ जुड़े होंगे तो उनको एपीपेटलस कहते हैं, और जब पुंकेसर, पुंकेसर परदल के साथ जुड़े होंगे तो उसको एपीफिलस कहा जाएगा, और जब पुंकेसर अंडपों के साथ जुड़े होंगे, जायांग के साथ जुड़े होते हैं, तो इसको गाइनेंड्रस के नाम से जाना जाता है। इन दोनों में से, इन तीनों में से एक हो सकता है। आगे चलते हैं, डाइडाइनमस और टेट्राडाइनमस, ये क्या कंडीशन होती है इसके बारे में देख लेते हैं। डाइडाइनमस में दो, दो पुंकेसर लंबे होते हैं और दो पुंकेसर छोटे होते हैं। टेट्राडाइनमस में क्या होता है कि इसमें चार पुंकेसर लंबे होते हैं, मीन्स चार एंड्रोसियम लंबे होते हैं और बाकी के बचे हुए दो एंड्रोसियम छोटे होते हैं। तो डाइडाइनमस की कंडीशन आपको लेबिएटी कुल में मिल जाएगा और टेट्राडाइनमस की कंडीशन आपको क्रूसीफेरी कुल में पाए जाने वाले पौधों में मिल जाएगा। अगला है इंट्रोर्स, एक्सट्रोर्स और स्टेमिनोड। इसके बारे में देख लेते हैं। इंट्रोर्स क्या है, एक्सट्रोर्स क्या है और स्टेमिनोड क्या है। जब पराग कोशिकाओं का मुख पुष्प के मध्य की ओर होता है तो उसको इंट्रोर्स कहते हैं। आलू, टमाटर, मकोई में देखने को पा जाएंगे। और जब परागकोश का मुख बाहर की ओर होता है तो इसको एक्सट्रोर्स कहते हैं। और कभी-कभी जो स्टेमेन्स होते हैं ये बंद होते हैं, कहने का मतलब स्टेराइल होते हैं और ये छोटे ही रह जाते हैं। ऐसे पुंकेसर को स्टेमिनोड के नाम से जानते हैं। तो इन तीनों में से आपका एक हो सकता है पुंकेसर। तो इस तरह से एंड्रोसियम के बारे में डिस्क्राइब करते हैं। अब चलते हैं गाइनोसियम के बारे में देखते हैं कि गाइनोसियम की क्या खासियत होती है। तो गाइनोसियम में या तो मोनोकार्पिलरी होगा या तो मल्टी कार्पिलरी होगा। मोनोकार्पिलरी या मल्टी कार्पिलरी। अगर एक कोष्ठक पाए जा रहे हैं, एक कार्पेल पाया जा रहा है तो मोनोकार्पिलरी। अगर बहुत सारे कार्पेल्स मिलकर के गाइनोसियम बना रहे हैं तो उसको मल्टी कार्पिलरी कहेंगे। अब एपोकार्पस और सिन सिनकार्पस की क्या कंडीशन होती है इसके बारे में देख लेते हैं। एपोकार्पस में सभी कार्पेल्स ये अलग-अलग होते हैं, पृथक होते हैं, और सिनकार्पस में सभी कार्पेल्स आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, यूनाइटेड होते हैं। सुपीरियर ओवरी, अब इसके बाद देखते हैं सुपीरियर ओवरी और इंफीरियर ओवरी। सुपीरियर ओवरी क्या होता है और इंफीरियर ओवरी क्या होता है इसके बारे में देख लेते हैं।
जब फ्लावर के अन्य अंग ओवरी से नीचे निकलते हैं, ओवरी से नीचे से, ओवरी के नीचे से निकलते हैं, जब फ्लावर के अन्य अंग, जब फ्लावर, जब फ्लावर के अन्य अंग, अन्य अंगों में कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम, ये सभी ये ओवरी के नीचे से निकलते हैं तो इनको इस प्रकार के गाइनोसियम को या इस प्रकार की ओवरी को सुपीरियर ओवरी कहा जाता है। जब पुष्प के अन्य अंग ओवरी के नीचे से निकलते हैं तो इस ओवरी को सुपीरियर ओवरी, और यदि ओवरी के ऊपर से निकलते हैं तो इनको इन्फीरियर ओवरी के नाम से जाना जाता है ओवरी को। अगला देखते हैं, या तो यूनिलॉकुलर हो सकता है, या तो बाईलॉकुलर हो सकता है, या तो ट्राईलॉकुलर हो सकता है। अब यूनिलॉकुलर क्या है, बाईलॉकुलर क्या है और ट्राईलॉकुलर क्या है, इनके बारे में देखते हैं। कभी-कभी जो ओवरी होती है वो यूनिलॉकुलर होती है, मतलब सिर्फ उसमें एक ही कोष्ठक पाए जाते हैं। अगर एक कोष्ठक पाए जाते हैं तो यूनिलॉकुलर। और कभी-कभी ओवरी में मध्य भाग में सेप्टम बन जाता है, सेप्टम का मतलब एक पट बन जाता है, जिसके कारण से ये दो कोष्ठकों में बढ़ जाता है। अगर दो कोष्ठकों में बढ़ जाएगा तो बाईलॉकुलर, और अगर पट बनने के कारण से ये तीन कोष्ठक में बढ़ जाता है तो इसको ट्राईलॉकुलर के नाम से जानते हैं। अब नेक्स्ट है आपका, या तो ये मार्जिनल होगा, या तो एक्साइल होगा, या तो पेरिएटल होगा, या तो फ्री होगा, सेंट्रल अथवा बेस, बेसल और सुपरफिशियल। तो कब जानेंगे मार्जिनल है, कब जानेंगे एक्साइल है, कब जानेंगे पेरिएटल है, या फ्री सेंट्रल है, या बेसल है, या सुपरफिशियल है, इनके बारे में देख लेते हैं और इसकी परिभाषा भी समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं मार्जिनल के बारे में। मार्जिनल में क्या होगा? मार्जिनल, इसको हिंदी में सीमांत कहते हैं। तो इस प्रकार के बीजांडन्यास में ये प्लेसेंटेशन के बारे में बताया जा रहा है, प्लेसेंटेशन। तो इसमें क्या होता है कि इस प्रकार के प्लेसेंटेशन में जो मोनोकार्पेलरी गाइनोशियम होता है, इसमें ये प्लेसेंटेशन देखने को मिलेगा, जिसमें केवल एक कोष्ठ होता है और इसमें जो ओव्यूल होता है बीजांड, वो केवल अक्षीय संधि पर, जहाँ पर दो अक्षीय संधियाँ पाई जाएंगी, केवल अक्षीय संधि पर विकसित होता है। एक्साइल में क्या होता है, इसमें प्लेसेंटा ओवरी के केंद्रीय अक्ष से निकलता है, इसीलिए इसको एक्साइल कहते हैं।
और पैरिएटल में क्या होता है? पैरिएटल में इसमें केवल एक ही कोष्ठक होता है और इसमें दो या दो से अधिक अंडपों के तट जहाँ पर मिलते हैं वहीं पर प्लेसेंटा विकसित होता है। नेक्स्ट है आपका फ्री सेंट्रल। फ्री सेंट्रल में क्या होगा इसके बारे में देखते हैं। फ्री सेंट्रल में इसमें जो बीजांड होता है, जो ओव्यूल होता है, वो केंद्रीय अक्ष के चारों ओर विकसित होता है। तो सेंट्रल में नहीं है, सेंटर में नहीं है, इसलिए इसको फ्री सेंट्रल कहा जाएगा। और बेसल क्या होता है, बेसल के बारे में देखते हैं। ये आपको कंपोजिटी कुल के पौधों में देखने को मिल जाएगा इस प्रकार का प्लेसेंटेशन। इसमें जो अंडाशय होता है, जो ओवरी होती है, वो एक कोष्ठ की होती है और जो प्लेसेंटा होता है वो पुष्प पुष्पाक्ष के आधार पर विकसित होता है। पुष्पाक्ष मीन्स मीन्स थैलमस, पुष्पाक्ष मीन्स थैलमस। तो इस प्रकार से प्लेसेंटा केवल एक ही, प्रत्येक प्लेसेंटा केवल एक ही ओव्यूल से जुड़ा रहता है। और लास्ट में ज़रा देखते हैं इसमें सुपरफिशियल में क्या होता है। यह जो होता है एक्साइल प्लेसेंटेशन, प्लेसेंट एक्साइल प्लेसेंटेशन से मिलता जुलता है। अंतर केवल इतना है कि एक्साइल प्लेसेंटेशन में जो ओव्यूल था वो सेंट्रल एक्सिस से, सेंट्रल एक्सिस के बीजांडासन पर लगे होते थे, सेंट्रल एक्सिस के बीजा, बीजांडासन पर लगे होते थे, परंतु कोष्ठकों की भीतरी दीवार पर भी प्लेसेंटल टिश्यू होते हैं जो अनेक बीजांडों को बीजांडों को ओव्यूल्स को धारण करते हैं। इसमें ये आपको वाटर लिली में देखने को मिल जाएगा, कुमुदनी में। यह एक्साइल प्लेसेंटेशन से मिलता जुलता है। अंतर केवल इतना है कि एक्साइल प्लेसेंटेशन में जो बीजांड होते थे वो सेंट्रल एक्सिस पर लगे होते थे और
बा सात आठ।
कोष्ठकों की भीतरी दीवार पर भी इसमें प्लेसेंटल टिश्यू होते हैं जो अनेक बीजांडों को धारण करते हैं। तो ये कुमुदनी में, वाटर लिली में आपको देखने को मिल जाएगा।
दू ठे चार ठे।